अचार अचार का नाम सुनते ही ना मुँह में पानी आ जाता है। अचार चाहे किसी भी चीज़ का हो, खाने में चार चाँद लगा देता है। आज मैं बना रही हूँ हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का अचार। और ख़ास बात इसकी ये है कि ये इंस्टेंट अचार है, इसे बनाकर आप तुरंत खा सकते हैं। अब तुरंत का मतलब ये नहीं है कि बनाया और खा लिया। इंस्टेंट का मतलब ये होता है कि आप इसे बनाकर कुछ घंटे बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। और ख़ास बात इसकी ये है कि इसे धूप दिखाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आइए बनाते हैं इसे। तो इस अचार को बनाने के लिए ना मैंने ये मोटी वाली हरी मिर्च ली है। ये जो हरी मिर्च होता है ना, ये तीखा नहीं होता है। तो करना क्या है, पहले तो आप हरी मिर्च को पानी से अच्छे से साफ़ कर लें, उसके बाद एक सूखे कपड़े पर फैलाकर इसका जो पानी है उसे सुखा लें। अगर धूप है तो 10-15 मिनट के लिए इसे धूप में रख दें और इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े में काट लें। बस ध्यान रखें इसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। इसी के साथ मैंने 3-4 इंच अदरक का टुकड़ा इस तरीके से हल्का सा छील करना चाकू से जो अदरक का ऊपर वाला होता है और पतले पतले हिस्से में काट लिया है। 10-12 लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और अच्छे से सूखा कर लिया है पानी से धोकर। अब एक पैन गरम करें और उसमें डाल दें एक छोटा चम्मच मेथी, एक छोटा चम्मच पीली वाली सरसों या काली वाली सरसों, आधा छोटा चम्मच इसमें अजवाइन डाल दें, एक चम्मच छोटा चम्मच ये सौंफ डाला है मैंने और इसी के साथ आधा छोटा चम्मच कलौंजी डाल दें। अब क्या करना है, इसे हमने 2-3 मिनट के लिए ना धीमी आंच पर बस भून लेना है। ड्राई रोस्ट करना है। 2-3 मिनट बाद ही गैस का फ्लेम हमने बंद कर देना है। बस ये जो अचार का मसाला है ना, 2-3 मिनट ही भूनना होता है, ज़्यादा नहीं भूनना है। बस गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए एक साइड रख दें। अब इसी पैन को ना आप कपड़े से एक बार साफ़ कर लें और इसमें डाल दें करीब 150 एम एल या 200 एम एल के करीब सरसों का तेल। अचार जो है हमने सरसों के तेल में ही बनाना है, कोई और तेल इस्तेमाल नहीं करना है। एक बार अच्छे से गरम कर लें। जब ये गरम हो जाए ना तब इसमें हम डालेंगे ये जो अदरक और लहसुन लिया था ना, धोकर अच्छे से छील कर सूखा कर लें। इस तरीके से देख रहे हैं आप, पेपर नैपकिन के ऊपर मैंने रखा है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है यानी पानी है वो सूख जाए। पहले इसमें हम लहसुन डालेंगे। लहसुन डालकर मीडियम फ्लेम पर 2 मिनट के लिए ना इस तरीके से चला लेंगे। 2 मिनट बाद ये जो अदरक है उसे डाल देंगे और 2 मिनट के लिए इसे भी चला लेंगे।
बस टोटल ये जो लहसुन और अदरक है ना, इसको हम तीन चार मिनट ही पकाएंगे। कहने का मतलब इसे पकाना नहीं है, बस हल्का सा तेल में फ्राई कर लेना है। बस दो मिनट बाद ही ये जो हरी मिर्च है ना, उसे डाल देंगे और तुरंत ही गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये ध्यान रखें, हरी मिर्च डालते समय हमने गैस का फ्लेम जो है वो ऑन नहीं रखना है। फ्लेम बंद कर दें और हरी मिर्च डालकर मिक्स करें और ठंडा होने के लिए छोड़ दें। इधर जो हमने अचार का मसाला भून के रखा था वो भी अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसे एक ग्राइंडर में डालकर हल्का दरदरा पीस लें। एकदम फाइन पाउडर बनाने की ज़रूरत नहीं है, हल्का दरदरा इसे पीस लेंगे इस तरीके से। बस एक दो बार ही ग्राइंडर चलाएंगे ना तो ये इस तरीके से पाउडर तैयार हो जाएगा। अब इस तैयार किए हुए अचार पाउडर को इसमें डाल देंगे। इसी के साथ इसमें एक से दो छोटा चम्मच या आप स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। अचार है तो नमक जो है ना थोड़ा सा प्लस में ही डालें। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें या डेढ़ छोटा चम्मच डाल दें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। इसको डालने से क्या है ना, इसका कलर जो है अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच इसमें हींग डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लें। अब क्या है, इसे हमने धूप में तो रखना नहीं है क्योंकि ये इंस्टेंट अचार हम बना रहे हैं, तो इसकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ एक छोटा चम्मच Citric acid. Citric acid जो होता है ना, इसे नींबू का सत या नींबू का फूल कहा जाता है, जो कि मार्केट में आपको बड़ी आसानी से मिल जाता है। इसका इस्तेमाल क्यों किया मैंने आपको बताती हूँ। अचार जो है धूप में रखकर इसकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाई जाती है ताकि ये लंबे समय तक ख़राब नहीं हो, क्योंकि इसे हमने धूप में नहीं रखना है और इसकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाना है, तो इसमें एक छोटा चम्मच Citric acid डालने से ये जो अचार है ना ख़राब नहीं होगा। बस हमने कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तो अचार को आप पानी से दूर रखें, इसमें कोई भी आप गीला चम्मच इस्तेमाल नहीं करें, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। बस ये जो अचार है ना हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का, ये अचार ख़राब नहीं होगा, इसे आप लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हैं। बस जो चीज़ें मैंने बताई हैं उसे ध्यान में रखें। ये लाजवाब अचार आप जब मर्जी इंजॉय कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी में। Thank you.